Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेवन स्टैंडर्ड का geography lesson number two, the sun, the moon and the earth, इस लेसन का सेकेंड पार्ट। तो स्टूडेंट, हमने फर्स्ट पार्ट में देखा था कि सन, मून और अर्थ की पोजीशन क्या होती है और उनके कारण होने वाले इक्लिप्सेस किस तरीके से होते हैं, उसमें हमने सोलर इक्लिप्सेस देखा था। आज के पार्ट में हम देखेंगे कि लूनार इक्लिप्स किस तरीके से होते हैं। तो स्टूडेंट, अगर आपने फर्स्ट पार्ट को नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पे आपको प्लेलिस्ट मिलेगा जिसमें आपको सेवन स्टैंडर्ड के geography, history, civics, science, maths के भी वीडियोस मिलेंगे। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं second part. Lunar eclipse means जिसे हम चंद्र ग्रहण कहते हैं, तो ये किस तरीके से होता है? A lunar eclipse occurs when the moon enters the shadow of the earth while revolving around it. कि ल्यूनार इक्लिप्स चंद्र ग्रहण कब होता है? जब मून अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करता है और अर्थ के शैडो, शैडो में आ जाता है, तो उसके कारण हमें चंद्र ग्रहण दिखाई देता है। At this time it is necessary that the earth is between the sun and the moon. तो जब ल्यूनार इक्लिप्स होता है तो उस टाइम सन, अर्थ और मून की पोजीशन किस तरीके से होती है कि अर्थ जो है वो मून एंड सन के बीच में होता है and all three of them are in a same plane, और वो तीनों के तीनों एक सेम प्लेन में एंड एक सेम लाइन में होते हैं। तो किस तरीके से देखिए डायग्राम हमें दिखाई देगा, यहाँ पे आपको दिया है total and partial lunar eclipse किस तरीके का होगा कि सन एंड मून जो है यहाँ पे इनके बीच में जब अर्थ आता है तो अर्थ की जो शैडो है यहाँ पे वो मून के ऊपर गिरती है, जिसके कारण हमें क्या होता है यहाँ पे लूनार इक्लिप्स दिखाई देता है। और लूनार इक्लिप्स दो तरीके का दिखाई देगा, total lunar eclipse and partial lunar eclipse. तो ये कैसे होता है वो भी हम देखेंगे, पहले रीड करते हैं। On a full moon day, the moon's path of revolution passes through the thick shadow of the earth. If the moon is totally hidden with the shadow, we see a total lunar eclipse, and if only a part of the moon is in the shadow, we see a partial lunar eclipse. तो देखिए फिर से डायग्राम देखेंगे। तो यहाँ पे होता क्या है कि ये है हमारा सन, यहाँ पे होगी अर्थ बीच में, मून एंड सन के बीच में। तो जब मून जो है रिवॉल्व करता है अराउंड द अर्थ, ये हमें पता है कि इस ऑर्बिट में अगर मून यहाँ पे रिवॉल्व करता है तो सन की जो लाइट है वो अर्थ के ऊपर आएगी। तो यहाँ पे क्या होगी, अर्थ का जो, अ, अपोजिट पार्ट होगा यहाँ पे, यहाँ पे शैडो क्या होती है, गिरती है अर्थ की। तो जब मून रिवॉल्व करके जब इस शैडो के अंदर आ जाएगा तो शैडो के कारण जो है वो पूरी तरीके से हमें डार्क दिखाई देगा। तो इसके कारण हमें लूनार इक्लिप्स दिखाई देता है। और पूरी तरीके से अगर वो डार्क शैडो में है तो हमें टोटल लूनार इक्लिप्स दिखेगा। अगर वो आगे रिवॉल्व करके अगर इस तरीके से आगे चला जाता है और यहाँ पे कुछ जो पार्ट है वो सिर्फ हमें डार्क दिखाई देगा और बाकी का जो है हमें इल्यूमिनेट होता हुआ दिखाई देगा, चमकता हुआ दिखाई देगा, तो वो होता है पार्शियल लूनार इक्लिप्स। तो दो टाइप्स यहाँ पे हो गए, total lunar eclipse and second होगा पार्शियल लूनार इक्लिप्स। तो टोटल लूनार इक्लिप्स कब होगा, जब अर्थ जो है, फिर से हम देखेंगे कि लूनार इक्लिप्स कैसे होता है, तो सन एंड मून के बीच में जब अर्थ आती है तो हमें पता है कि मून जो है रिवॉल्व करेगा अराउंड the अर्थ, और जब ये शैडो होती है अर्थ की, इस अर्थ के शैडो में जब मून रिवॉल्व करके आ जाता है, पूरी तरीके से उस शैडो में होता है तो टोटल ल्यूनर इक्लिप्स होता है। एंड अगर पार्शियल मीन्स कुछ पार्ट जो है वो डार्क होगा और कुछ जो है इल्यूमिनेट होगा तो वहाँ पे हमें पार्शियल लूनर इक्लिप्स दिखाई देगा। नेक्स्ट है arrange the materials used for the solar eclipse demonstration earlier as shown in figure 2.9 and try to understand how a lunar eclipse occur. कि प्रीवियस पार्ट में हमने जैसे सोलर इक्लिप्स के लिए एक्टिविटी देखी थी, उसी तरीके से हमें यहाँ पे ल्यूनर इक्लिप्स के लिए भी एक्टिविटी देखनी है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ पोजीशन चेंज होगी अर्थ एंड मून की, कि पहले हमने देखा था कि मून जो है बीच में आया था सन एंड अर्थ के बीच में, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, ये जो हमने बड़ा बॉल लिया था ये क्या करेगा, यहाँ पे अर्थ के जैसे हम बीच में रखेंगे और torch as a sun use करेंगे, ये होगा हमारा सन, और जो ब्लू कलर का बॉल हमें दिया है वो होगा हमारा अर्थ। ये सन होगा, ये अर्थ होगा और ये होगा मून। तो जब ये टॉर्च हम ऑन करेंगे तो ये लाइट किसके ऊपर गिरेगी, अर्थ के ऊपर, जो हमने बीच में बॉल रखा है। तो इसकी जो शैडो गिरेगी यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम मून देखते हैं तो मून पूरी तरीके से क्या होगा, डार्क दिखाई देगा। इसका मीनिंग वहाँ पे क्या होगा कि ल्यूनर इक्लिप्स होते हुए हमें दिखाई देगा। और जब ये, अ, मून जो है रिवॉल्व करते हुए आगे चला आएगा तो वहाँ पे जो है हमें, अ, partial solar, अ, पार्शियल लूनर इक्लिप्स दिखाई देगा। तो ये ऐसे एक्टिविटीज़ है जो आप घर पे भी कर सकते हो। यूज your brain power में हम देखेंगे on the day of solar eclipse in which part of the earth will it not be seen, कि जब सोलर इक्लिप्स होगा तो अर्थ के कौन से पार्ट में हमें सोलर इक्लिप्स नहीं दिखाई देगा। तो जो डार्क पार्ट होता है, जैसे कि देखिए डायग्राम में हम देखेंगे यहाँ पे, अगर यहाँ पे लाइट होती, ये देखिए इस तरफ हमें क्या दिखाई देगा, सोलर इक्लिप्स दिखाई देगा, लेकिन ये जो पार्ट है जो डार्क है वहाँ पे हमें क्या सोलर इक्लिप्स नहीं दिखाई देगा, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी रात होगी तो नहीं दिखाई देगा। Can we see total and annular solar eclipses on the same occasion, क्या total and annular solar eclipse हमें एक साथ दिखाई देते हैं? तो हाँ, वो दिखाई देते हैं। Why is an annular lunar eclipse not seen, कि लूनर इक्लिप्स में जैसे कि हमने देखा था कि टोटल, अ, सोलर लूनर इक्लिप्स दिखता है एंड पार्शियल दिखता है, एनुलर लूनर इक्लिप्स नहीं दिखाई देता है। जैसे कि सोलर इक्लिप्स में हमने देखा था कि पूरी तरीके से जो है हमें क्या दिखाई देता है, सन, अ, सन जो है पूरी तरीके से कवर हो जाता है और उसके साइड से जो रिंग दिखती है उसे हम एनुलर इक्लिप्स कहते हैं। तो लूनर इक्लिप्स में ऐसे होता है क्या? नहीं होता है। उसका एक रीज़न है कि earth is bigger than moon, कि अर्थ की जो साइज़ है वो मून से ज़्यादा है, इसके कारण वहाँ पे हमें क्या दिखेगा कि पूरी तरीके से जो मून है वो ढक जाएगा। अगर हम यहाँ पे डायग्राम देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए अर्थ जो है, अर्थ का साइज़ ज़्यादा है और मून छोटा है, तो ये शैडो पूरी तरीके से मून के बाहर की तरफ भी हमें दिख रही है, मतलब पूरी तरीके से डार्क में चला जाएगा मून, वहाँ पे हमें रिंग फॉर्म होते हुए नहीं दिखाई देगी। इसके लिए जो है एनुलर ल्यूनर इक्लिप्स हम नहीं देख सकते। Which eclipses will you see from the moon, moon से कौन से इक्लिप्सेस हम देख सकते हैं? तो ल्यूनर इक्लिप्स देख सकते हैं।
नेक्स्ट है why are solar eclipses cause by the other planet not seen from the earth. तो बाकी के जो प्लैनेट है उनके कारण भी सोलर इक्लिप्सेस अगर होते हैं तो वो हमें अर्थ से क्यों नहीं दिखाई देते हैं। देखिए हम लोग कहाँ पे रहते हैं, अर्थ के ऊपर रहते हैं, और हमें पता है कि सोलर इक्लिप्स कब होगा, जब सन, अर्थ एंड मून एक लाइन में, एक प्लेन में आते हैं तब होगा। तो दूसरे प्लैनेट के कारण वो अगर एक लाइन में आते भी हैं तो वो हमें यहाँ पे हमारी अर्थ पे नहीं दिखाई देगा, क्योंकि हम लोग हमारे अर्थ पे रहते हैं तो वहाँ से दिखने वाला सोलर इक्लिप्स ही हम लोग देख पाते हैं। तो देखिए नेक्स्ट पेज पे देखेंगे characteristic of solar eclipses. A solar eclipse occur on a new moon day but not on every new moon day. जैसे हमने फर्स्ट पार्ट में भी देखा था कि सोलर इक्लिप्सेस होते हैं न्यू मून डे के दिन, लेकिन ऐसा नहीं कि हर न्यू मून डे पे, अ, सोलर इक्लिप्सेस होगा। इसका रीज़न भी हमें पता है कि सन, मून, अर्थ एक प्लेन में और एक लाइन में जब आते हैं तभी सोलर इक्लिप्सेस होते हैं। If and only if the sun, the moon and the earth are in the same plane and fall in one line the solar eclipses occur. तो देखिए आपको रीज़न भी दिया, दिया हुआ है यहाँ पे कि तीनों के तीन एक लाइन में आने चाहिए, एक सेम प्लेन में आने चाहिए, तभी हमें सोलर इक्लिप्स दिखता है। The maximum duration of a total solar eclipses is seven minutes and twenty second. तो ज़्यादा से ज़्यादा जो ड्यूरेशन होता है टोटल सोलर इक्लिप्स का वो seven minutes and twenty second इतना हो सकता है। तो यहाँ पे ये जो ड्यूरेशन होता है ये किसके कारण हो सकता है, जो रिवॉल्यूशन होता है अर्थ का, अ, स-, अ, सन के अराउंड या फिर मून का जो होता है अर्थ के अराउंड, इसके कारण जो है सोलर इक्लिप्सेस की जो ड्यूरेशन है या फिर लूनर इक्लिप्सेस के जो ड्यूरेशन है उनका टाइम हमें दिया है कि किस तरीके से मैक्सिमम ड्यूरेशन हो सकता है। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ल्यूनर इक्लिप्स, अभी हम देखेंगे कि कैरेक्टरिस्टिक जो होती है ल्यूनर इक्लिप्सेस के। A lunar eclipse occurs on a full moon day but not on every full moon day. जैस-, जैसे हमने सोलर इक्लिप्सेस का देखा था उसी तरीके से आएगा कि हर एक फुल मून डे को जो है सन, मून, अर्थ एक ही लाइन में, एक ही प्लेन में नहीं आ सकते, इसके लिए नहीं होता है। A lunar eclipse occurs if and only if the sun, the moon and the earth are in the same plane and fall in one line. The maximum duration of a total lunar eclipse is 107 minutes. जो टोटल लूनर इक्लिप्स होता है उसका टाइम कितना आता है, 107 मिनट्स। नेक्स्ट है eclipse and astro astronomical event. Eclipse क्या है? एक एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट्स होते हैं। A solar eclipse or lunar eclipse is just an astronomical event. There is nothing auspicious and inauspicious about these events. कि जैसे लोग मानते हैं कि शुभ होता है, अशुभ होता है, ग्रहण जब लगते हैं तो खाना नहीं चाहिए, पा, पानी नहीं पीना चाहिए या फिर घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, तो ऐसे नहीं होता है क्योंकि हमें पता है कि ये एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट्स होते हैं। It is just a result of the sun, the earth and the moon being in specific position. कि अर्थ, सन, मून जो होते हैं उनके स्पेसिफिक पोजीशन के कारण ये एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट्स होते हैं। There is a lot of curiosity about eclipses because an eclipse is not a regular occurrence. तो इस इक्लिप्सेस जो होते हैं उनके लिए हमें क्यूरियोसिटी क्यों लगती है, क्योंकि ये रोज़ रोज़ होने वाले फिनोमेनन तो है नहीं। इसके लिए जो साइंटिस्ट होते हैं या फिर जो लोग जिनको स्टडी करना अच्छा लगता है एस्ट्रोनॉमी के बारे में तो उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है इक्लिप्सेस के दिन। For scientists working in the field of astronomy, eclipses and particularly total और annular solar eclipses present great opportunity for study. तो जो साइंटिस्ट स्टडी करना चाहते हैं, वर्क करना चाहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है जब टोटल एनुलर सोलर इक्लिप्सेस होते हैं या फिर पर्टिकुलरली जो भी इक्लिप्सेस होते हैं उनका स्टडी वो करते हैं। Scientists from all over the world make it a point to visit the location where such events are going to occur. तो जैसे कि उन्हें उस चीज़ की स्टडी करनी है तो वो क्या करेंगे, जहाँ पे सोलर या फिर लूनर एक्लिप्सेस दिखने वाले हैं उस लोकेशन पे जाके विजिट करते हैं एंड उनका स्टडी करते हैं। They carry out elaborate study of eclipses condition. जो भी कंडीशंस होती है, इक्लिप्स किस तरीके से फॉर्म हुए, कितनी देर तक दिखे, तो ये सारी चीज़ें वो क्या करते हैं, नोट डाउन करते हैं या फिर उनके ऊपर स्टडी करते हैं। नेक्स्ट है ऑलवेज रिमेंबर में while observing solar eclipses it is necessary to view the sun disk through dark glasses or special goggle made for that purpose, otherwise the intense light of the sun can be harmful to the naked eye. कि सोलर इक्लिप्स जब होते हैं तो उस टाइम कुछ स्पेशल गॉगल्स आते हैं उनको देखने के लिए, डार्क ग्लासेस उनको हम यूज़ कर सकते हैं, जिसके कारण जब इक्लिप्स होता है, सोलर इक्लिप्स सूर्य ग्रहण जब लगता है तो उनकी जो इंटेंस लाइट होती है उनके कारण हमारे आंखों में क्या हो सकता है, हार्म पहुँच सकता है। इसके कारण हमें इस तरीके के जो स्पेशल गॉगल्स होते हैं उनको यूज़ करना चाहिए। During the period of a solar eclipse, a large number of birds and animals get confused due to the untimely darkness that sets in. कि जैसे हमें पता है कि जब सनसेट हो जाता है तो जो बर्ड्स होते हैं वो अपने घर पे वापस चले जाते हैं, लेकिन जब सूर्य ग्रहण लगता है तो अचानक से क्या होता है, अंधेरा होने लगता है और बर्ड्स भी कंफ्यूज हो जाते हैं अचानक जो अंधेरा होता है। As this is an event that does not suit their biological clock, कि उनका भी अपना एक बायोलॉजिकल क्लॉक होता है कि सुबह होते ही बर्ड्स क्या करते हैं, उनकी आवाज़ हमें आने लगती है, वो उनका जो खाना होता है या फिर जो भी चारा पानी वो अपना करते हैं। Their response to the event is also unusual, कि उनका जो रिस्पॉन्स होता है उन वो लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें घर पे वापस जाना है या फिर नहीं, क्योंकि बायोलॉजिकल क्लॉक है वो भी उनका डिस्टर्ब हो जाता है इसके कारण। Try to observe the response of the birds and animals at the time of such event and record your observation. तो जब कभी ऐसे सोलर इक्लिप्सेस होते हैं तो उस टाइम आप ऑब्जर्व कर सकते हो बर्ड्स का या फिर एनिमल्स का रिस्पॉन्स किस तरीके का होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे do you know में अकल्टेशन एंड ट्रांजिट क्या होता है। Like eclipses some other specific conditions occur with reference to the sun और The Moon. जैसे हमने ग्रहण देखे, इक्लिप्सेस देखे, सोलर इक्लिप्स या फिर लूनर इक्लिप्स हमने देखा, उसी तरीके से जो है बाकी के भी कुछ आ, क्या होते हैं जोग्राफिकल कंडीशंस होते हैं जिनके कारण हमें कुछ चीज़ें दिखाई देती है, उसमें आता है ऑकल्टेशन एंड ट्रांजिट। तो ये क्या होता है उसे हम डिस्कस करेंगे। Occur with reference to the sun और the moon, these are called occultation and transit respectively. Occultation occurs with reference to the moon whereas the transit is associated with the sun. तो ऑकल्टेशन होता क्या है? This is a typical event occurring in space. The moon revolves around the earth. While doing so, it Obscures a star or a planet and that celestial body appears to hide behind the moon. कि जब रिवॉल्व करता है मून अर्थ के अराउंड तो कुछ ऐसे स्टार होते हैं या फिर प्लैनेट होते हैं वो हाइड हो जाते हैं मून के पीछे। This is called occultation. The total solar eclipse is actually a kind of occultation. जो टोटल सोलर इक्लिप्स होता है तो वहाँ पर भी हमें दिखाई देता है कि मून के कारण जो है सन, अ, पूरा तरीके से हमें क्या होता है, ढका हुआ दिखता है। तो ये भी एक तरीके का ऑकल्टेशन है। During this the sun disc gets hidden completely because of the moon. तो मून के कारण पूरी तरीके से सन डिस्क हमें क्या दिखती है, हिडन दिखती है। उसी तरीके से बाकी के जो, अ, स्टार होते हैं, प्लैनेट होते हैं, वो भी हमें इस तरीके से ढके हुए दिखते हैं, तो उसे कहा जाता है ऑकल्टेशन। ट्रांजिट क्या होता है? If an inner planet like a Mercury और Venus comes in between the line of the earth and the sun, a transit occurs. क्या हमें पता है बाकी के जो भी प्लैनेट्स होते हैं वो भी रिवॉल्व करते हैं अराउंड The Sun. तो जो इनर प्लैनेट मीन्स सन और अर्थ के बीच में आने वाले, अ, जो उनके ऑर्बिट होते हैं मर्क्यूरी या फिर वीनस हो, तो वो क्या करते हैं, रिवॉल्व होने के टाइम अगर सन के सामने आ जाते हैं तो वो हमें अर्थ से कैसे दिखेंगे, एक डॉट की तरह वो हमें सन के आगे दिखाई देते हैं क्योंकि उनकी साइज छोटी होती है। At that time a small dot appear to move across the sun disc. Transit is a type of solar eclipse. कि एक तरीके का क्या होगा, सोलर इक्लिप्स ही होगा कि हमें वो जो जगह होती है जहाँ पे, अ, जो प्लैनेट होगा वो डार्क दिखाई देता है, मीन्स क्या सन का वो पार्ट हमें नहीं दिखाई देता है, मीन्स ये भी क्या होता है, एक टाइप ऑफ सोलर इक्लिप्स होता है। लेकिन ये प्लैनेट काफ़ी छोटे होते हैं तो वो हमें सिर्फ एक डॉट की तरह दिखाई देता है। जैसे कि आपको पिक्चर दिया है कि द ट्रांजिट ऑफ मर्क्यूरी, की इस तरीके से मर्क्यूरी सन के सामने आने के कारण हमें एक डॉट की तरह वो वहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो देखिए स्टूडेंट, इस लेसन में जो है हमने काफ़ी अच्छी चीज़ें सीखी कि सोलर इक्लिप्स या फिर लूनर इक्लिप्स जो हम देखते हैं जिसके बारे में हमें पता है, लेकिन ये क्यों होते हैं या फिर साइंटिफिक रीज़न उसके पीछे क्या होता है, ये हमें इस लेसन से सीखने मिला है। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब अगर नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।